कर्ष्ण के हमारे देश में जो इश्वर के तौर पर पूझे लाते हैं मिलती जुनती तो आप पूझे रही है कि कहाव http ये कहानी में क्या समानता है और क्या दोनों में तालमिल है यही आपका सवर येस ब्रदर के मैंने सुना था कि ऐसे ऐसे किसी को एक बेबी हुआ था पता नहीं वो क्रीशन थे या कौन थे मुझे पूरी जानकरी नहीं है और उनको भी ऐसी तलाब में था एक तलाब था उसमें तोकरी में डालके छोड़ दिया था और फिर वो किसी लेडिस ने लिया उसकी देख रेक करी उसको पालन पोशन बढ़ा किया और क्या वो क्रीशन था या कौन था और जब मुझे पता चला कि ये अभी हमने पढ़ा है कि ये वक्चन तो वाइबल में था और वो मुझे था तो ये क्या है? ये वो कोन थे? उनकी कहानि क्या है? तो जाएनशने पढ़ने के लिए आपको evidence चाहिए होटे है आपको सबूत चाहिए होते है एविडेंश की आधार पर ही किसी भी बात को सत्य या मिथ्या यानि जूहां को माना जाता natuurlijk जब हम बात करते हम de AFT MA का इसके लिए आप केडिन जाहिए है आम केहते हो के जी switch कि काहनी को कैसे ऐद मिस्र । carried है कि एजिप्ट मिस्र के बारे में जिसके बारे में कहानी है जो उसके सारे के सारे अबिशेश जो है वो हमारे सामने आज भी मौझूद है और जो मुसा की कहानी बताई गई है मुट्सा के समय में जो लाल समंदर था वो लाल समंदर भी हमारे पास मौजूद है और जिसको दो भाग किया गया था यरदन नदी भी हमारे सामने मौजूद है उसारी चीज़ें हमारे सामने मौजूद है और मिस्र की वो सेना जिसको पानी में जिसको दफनाया गया था जो ने जिसको डुबा कर मार डाला था उनके अशेश भी वैज्ञानिकों ने पाए हैं वो बड़ी मात्रा में पाए हैं इजिप्ट को कोई जुटला नहीं सकता है कि बड़े-बड़े वहां पर उनके पिरामिड हैं और मूर्तिया स्टैचू सब वहीं के वहीं पड़े हैं ठीक हम समझते हैं जब उसका अवलोकन करते हैं उसकी जांच करते हैं तो हमें एविडेंस के नाम पर क्या मिलता है हमें एविडेंस के नाम पर एक नगर मिलता है नगर है जिसका नाम द्वारिका है लेकिन सिर्फ नगर होना काफी नहीं है जैसे इजिप्ट जो है इजिप को कह सबसे महानतम एक प्राचीन सब्रता है और इचिप्ट का जो फिरॉन जो राजा है उनकी इश्वर के तौर पर पूझा की जाती है अगर इस बात को हम बोले कि हमें इसको बताओं कैसे तो उनकी इतने बड़े-बड़े मूर्तियां मौझूद है कि उनका कर आज भी आश्चा कर देखते हैं तो वहाँ पर इस प्रगार लिखा है कि वह मक्षन चुराते थे और गोपियों के साथ रास लिला करते थे यह तो कुछ अलगवाते लेकिन कुछ एहम बाते हैं कुछ एहम वह यह हैं कि कहा जाता है कि कृष्ण ने अपने सबसे चोटी उंगली पर जो है पर सबसे चोड़ी पर उठा लिया था तो अब सौचने वाली बात यह है कि अगर कोहीं व्यक्ति इतना शक्ति शाली है कि उसने अपनी सबसे छोटी हम्रिपार एक उसलीआ उठा लिया था तो उस व्यक्ति के जीवन काल में जो इश्वर कहनाता है इतना बलशाली है इतना अद्बुद अलोकिक है उस व्यक्ति के जीवन काल में बनी हुई इमारतें बनी हुई मूतियां बने हुए उसके मंदिर या उसके ढांचे या उसके स्टैचूज वो सारे इत तो यह एक नापने तोलने का एक सिद्धान्त है कि अगर किसी व्यक्ति के अंदर इतनी ताकत है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि उसने अपनी छाप छोड़ने के लिए कुछ नहीं बनाया सिर्फ एक नगर है जिसका नाम दौर का रखा गया है ऐसे तो कोई भी कुछ भी नगर बना ले उधारण के तौर पर जो श्री लंका जो है जिससे बताया जाता है के राम ने जिस पर चुड़ाई कर गये सिटा को चुड़ाया था उस जगा का नाम श्री लंका ठाही नहीं फ एक शक्टियां पाई तो यह बाते सुनने में कितनी बड़ी बड़ी लगती है लेकिन जब आप evidence evidence के नाम पर आपको एक पत्थर का टुपड़ा नहीं मिलता ऐसे ही कृष्ण का जीवन है महा भारत के समय में कृष्ण जो है वह आरजुल के सार्थी थे और कृष्ण ने जो है वह परवत को उठा लिया था महा भारत में असी लाग से ज्यादा सैनिकों ने लड़ाई असी लाग जो है वह एक तरफ का है दोनों तरफ का मिला कि उससे भी बहुत बड़ा अगड़ा है उसमें हाथी भी थे गोड़े भी थे रत्र भी थे लेकिन अगर इन सब का पांच साल है और अगर हम हडपा मोहन जोड़ों की खुदाई में देखी कितने सारे विशेश में हैं इजिप्शन के कितरे सारे विशेश में लेकिन जब महाभारत की कृष्ण के समय की द्वापर्यूंग की यह किसी भी धर्म घ्रंतों में जिसका वरण किया गया है उनके जब एविडेंस के नाम पर एक आदा पत्थर मिल जाता है एक आदा चाकुछूरी मिल जाता है कह इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जितनी वी कहानिया इन किताबों में बताई कहीं है वह सारी कहानिया ये ज्छूट है या कहीं और से ऊठाए़ कर अपनी कहानिया बनाता थोड़ा-थोड़ मरोर भी लोगों को उस समय के पुराने समय में कि दी तो अब सवाल यह है कि अगर आपक के दो कहानिया है। मैं तो पिसके बचाए जाते हैं। लेकिन अगर आपको डोनों में से ये परखना है कि सच्ची कौनसी है तो आप कैसे परकोगे आप evidence देखोगे कि कि स्ट्रॉंग है जिसके evidence strong है वो सच्ची है जिसके evidence कम सच्ची है और जिसके evidence बिल्कुल भी नहीं है वो सराखना है तो अब जब हम बात कर रहें मुसा की तो मुसा के समय में एक नीश सेकड़ों हजारों एविडेंस हैं जिनको दुनिया की कोई ताकत कोई विद्वान कोई संटिस्ट नकार नहीं सकता लेकिन जब बात करते हैं क्रिशन की तो एविडेंस के नाव पर कुछ भी नहीं तो इसल तो कहानी ब हैं जो है नहीं का सब्सक्राइब हैं कि जब आप उस किताब को पढ़ते हो तो आप लगता ही आप ऐसे को जाते हैं कि बिल्गुल सच में हुई घटना है एक एक बात इतने खुबसूर्टी से गड़ा गया या गढ़ने की शमता है उस समय के विद्वानों ने इस शमता का इस्तेमाल किया और यहां महां से बाते लुक्षियां और सुनी सुनाई बाते सुनतर उन पर अच्छी कहानिया गढ़ी और वह कहानिया गढ़कर पुराने समय के लोगों को दे दी परोज़ी यह तुम्हारे इस को मानल के पुजा करें लेकिन नाम पर क्या है कुछ भी नहीं इसलिए हम विस नंतीजे पर पहुंचते हैं कि क्रिष्ण की जो कता है वह कता मिध्ध है वह कता जो है वह इंसानों के द्वारा बनाई गई है और मुझा की गता क्यों की उसके एविदेंस पुमसा कि करेंसे रहें सचीम मैं जर सकता उप आपका जो आप जोब को आपको आप स्वारारा बनाइज है